जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल commando academy में। दोस्तों, बहुत सारे बच्चे, लगभग लगभग सारे बच्चे जो SSC GD वाले हैं वो सब परेशान हो गए हैं, क्योंकि सबको पता है कि SSC GD ने अभी अभी एक नोटिस दिया था जिसमें 15 अप्रैल से आपके PHYSICAL शुरू करने की बात थी। ठीक है, आज तारीख हो गई है लगभग 4, अब बचे हैं मात्र दिन 10, जबकि अभी तक रिजल्ट नहीं आया। दूसरी चीज, रिजल्ट के साथ में आपका स्कोर, आपको पता है पहले पिछली बार क्या हुआ था, पहले PHYSICAL की कट ऑफ आई थी, उसके 5-7 दिन बाद में आपका स्कोर बोर्ड आया था कि हाँ आपका कितना नंबर बना है, कितना आपके नॉर्मलाइजेशन से बढ़ा है और टोटल स्कोर आपका क्या है। तो जिस हिसाब से ये 10 दिन बचे, मुझे लग रहा है कि आज वो आखिरी दिन हो सकता है जिस दिन रिजल्ट घोषित हो। साथ ही इस बार स्कोर कार्ड भी आपका साथ आ सकता है कि हाँ आपके नॉर्मलाइजेशन से कितने नंबर बढ़े हैं और टोटल मार्क आपके कितने हैं। क्यों? क्योंकि इसके बाद में तो समय ही नहीं है आपके मार्क बताने के लिए कि आपके ओरिजिनल में कितने नंबर बने हैं और PHYSICAL की जो कट ऑफ है वो कितने नंबर पर गई है। ठीक है, दोनों चीजें अब साथ में आ सकती है और आज वो आखिरी दिन हो सकता है जो आपको इंतजार करना है। ठीक है, अब बहुत सारे बच्चे इस बात को लेकर बहुत सारे गुस्से में हैं, सर आपने कहा था कि 2 तारीख 3 तारीख तक तो लास्ट आ ही जाएगा, लेकिन फिर भी नहीं आया। देखिए, आपको पता है कल रात को नोटिफिकेशन आई थी सीजीएल की। ठीक है, तो यानी वेबसाइट में ना तो कोई प्रॉब्लम है, सीजीएल की कल नोटिफिकेशन आई और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन भी अपना काम करिए तभी वो नोटिफिकेशन आई है। और जब वो नोटिफिकेशन आई तो मुझे ऐसा लगा कि 100% रिजल्ट अब रात में आ जाएगा, लेकिन फिर भी नहीं आया। केवल एक SSC GD का काम ही ऐसे आगे पीछे हो रहा, बाकी सारे काम टाइम टू टाइम हो रहे हैं। लेकिन आज आखिरी दिन हो सकता है, क्योंकि अगर आज नहीं आया तो फिर 10 दिन बाद में कैसे PHYSICAL करा लेंगे, इसके बारे में समझ नहीं आ रहा, क्योंकि कई बच्चे अपने घर पर तो नहीं होंगे, प्लस PHYSICAL करने के लिए उनको एक सेंटर पर पहुंचना है, तो कम से कम उनको 5 से 7 दिन पहले तो पता होना चाहिए, माइंडली तौर पर भी बच्चा प्रिपेयर होना चाहिए। तो ये एसएससी को भी पता है। तो ये आज लास्ट दिन है कि आपकी कट ऑफ जारी हो जाएगी आज के दिन में, पूरे पूरे चांस है 100%। अब आप बोलोगे सर आपने पिछली बार भी बोला था कि पूरे चांस है। देखिए चांस तो पूरे ही थे, अब एसएससी ने क्यों नहीं दिए उसके पीछे रीजन क्या है वो तो एसएससी जान सकती है। क्यों? आपको भी पता 15 अप्रैल से जब PHYSICAL शुरू है, अभी आपके PHYSICAL की कट ऑफ आनी है, उसके बाद में पूरे रोल नंबर आने की भाई आपके इतने नंबर बने, इतने नंबर आगे बढ़ाए गए, नॉर्मलाइजेशन में इतना स्कोर बोर्ड भी देना है। तो अब जिस हिसाब से दिन बचे मुझे लगता है स्कोर बोर्ड भी आपका साथ में आ जाएगा और आज आने का पूरा पूरा चांस है भाई। आज आखिरी दिन है आपका, ये मान के चलिए आज आपका कल्याण हो ही जाना है। ज्यादा डिप्रेस नहीं लेना है, ज्यादा लोड नहीं लेना दिमाग पे। पास आते हो, अच्छे नंबर आ रखे हैं आपके तो बहुत अच्छी बात है। अगर कोई बच्चा फेल भी हो जाता तो ज्यादा बुरा फील नहीं करना, एक बार और तैयारी करेंगे, फिर नई वैकेंसी आएगी तो उसकी तैयारी में जुट जाना है। ठीक है लाडलो, जय हिंद, जय भारत।